Mufti Salman Azhari साहब के ऊपर पासा इम्पोज किया गया और अभी वो वडोदरा जेल में कैद है। लेकिन इस पूरे प्रकरण को अगर आप देखेंगे, Mufti Salman Azhari साहब की गिरफ्तारी से लेकर के अभी उनके जेल में होने तक, इस बीच में यह देखा गया कि Mufti Salman Azhari साहब के लिए कोई भी राजनीतिक दल जो है वो सही से खड़ी ना हुई, सिवाय AIMIM पार्टी के, यानी कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, जिसे असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी भी कही जाती है। उन्होंने शुरू से लेकर के अंत तक Mufti Salman Azhari साहब का साथ दिया। देखा गया कि Mufti Salman Azhari साहब को जब पहली बार डिटेन किया गया तो Waris Pathan देर रात पहुंचे और उसके बाद जाकर के उन्होंने अपनी पूरी लीगल टीम लगा दी कि Mufti Salman Azhari साहब को बचाया जा सके, उन्हें जेल से निकाला जा सके, उन्हें डिटेंशन से बचाया जा सके। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनके ऊपर कच्छ में केस हुआ, उनके ऊपर सबसे पहले तो जूनागढ़ में, फिर कच्छ में, फिर मोडासा में, तीनों जगह से उन्हें बेल मिल गई। जब उन्हें रिहा होना था तो उससे पहले Mufti Salman Azhari के ऊपर एक और केस दर्ज हो गया। वो केस नहीं था, उनके ऊपर पासा एक्ट इंपोज कर दिया गया कलेक्टर साहब के द्वारा और अभी वे जेल में हैं। लेकिन इसके बावजूद ये देखा गया कि देश में समाजवादी दल के, के तो बहुत सारे नेता हैं जो समाजवाद की बात, बात करते हैं, मुसलमानों की हित की बात करते हैं, हित की बात करते हैं यानी कि वैसे नहीं करते हैं जैसे करना चाहिए, लेकिन चुनावी भाषणों में करते हैं, लेकिन ये लोग साथ नहीं देते हैं। अब सोचिए, जब Mufti Salman Azhari साहब को गिरफ्तार कर लिया गया बस इस शेर की वजह से कि आज कुत्तों का वक्त है, कल हमारा दौर आएगा। शायद राहत इंदौरी साहब ने इस शेर को, उन्हीं के शेर को थोड़ा सा, आ, इन्होंने पढ़ा था अपने तरीके से, लेकिन देखा यह गया कि इनका साथ किसी ने नहीं दिया। लेकिन आज जब Waris Pathan साहब, जो कि AIMIM पार्टी के नेता हैं, जब वो टीवी नाइन के एक शो में जाते हैं, जहां पर कुछ पत्रकार हैं, महिला हैं, आप जानते हैं इन्हें, और इनके सामने में जिस तरह से उन्हीं Sudhanshu Trivedi के सामने में, जिनके कंप्लेन की वजह से Mufti Salman Azhari साहब फंसे, उनके सामने में जिस तरह से AIMIM पार्टी के नेता Waris Pathan साहब ने जो दहाड़ लगाई है वो बेहद जबरदस्त है। आप तमाम लोगों को वो वीडियो दिखाता हूं, सुनिए कि किस तरह से इन्होंने आवाज उठाई और इन्होंने बताया कि क्या, आ, तरीके से इन्होंने जो है तमाम बातें कही है। सुनिए, मैं आपको, आ, सुनाता हूं, एक सेकंड, मो-, आ, इसको साइलेंट कर दिया था मैंने, ये देखिए।
सवाल करूंगा सुधांशु जी आपसे, क्योंकि अल्पसंख्यकों की बात हुई, माइनॉरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसलमानों से इतनी नफरत क्यों है? मेरा सवाल का जवाब दो। क्या आजादी हमने इसलिए ली थी लड़ झगड़ के कि आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैध निर्माण दिखा के हमारी मस्जिदों को तोड़ दो, आप मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाय के नाम पे मार दो, आप बाहर से महाराष्ट्र राज्य के अंदर आप अपने गुर्गों को भेजो जो जाके मुसलमानों के खिलाफ अनाप शनाप बके, जहर उगले, उनके खिलाफ एफआईआर अगर आप उनको अरेस्ट नहीं करो। वहीं पर अगर कोई एक मुसलमान मुफ्ती अजहरी जैसा अगर खाली एक राहत इंदौरी का अशार पढ़ ले तो Sudhanshu Trivedi ट्वीट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करा दिए, उनके खिलाफ एफआईआर कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है। वहीं पर अगर कोई बाहर से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग एमएलए वहां खड़े रहकर बोलती है पंद्रह मिनट नहीं, दस मिनट नहीं, हमको पांच मिनट दे तो हम सबको खत्म कर डालेंगे। तब सुधांशु जी एक भी ट्रीट क्यों नहीं करते आप? आसाम के ऊपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मैरिज एक्ट लेके आ गए, नब्बे साल से कानून चल रहा है, रात के अंधेरे में बारह बजे क्या लाने की जरूरत थी आपको स्पेशल मैरिज एक्ट?
स, सवाल?
आपको पता है ना कि मुस्लिम के अंदर शादी एक कॉन्ट्रैक्ट है, हम में होता है निकाह, हम में होता है।
तो बच्चियों की शादी कर।
तो दोस्तों, आपने इस वीडियो को देखा। इस वीडियो को देखने के बाद इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि किस तरह से Mufti Salman Azhari के बारे में जिक्र करते हुए Waris Pathan ने ये सीधे सीधे बात रखी है कि जो कुछ उनके साथ हुआ है सिर्फ उनके ऊपर आवाज़ उठाई जाती है, लेकिन वही BJP के नेता Sudhanshu Trivedi उस वक्त ये बात क्यों भूल जाते हैं, उस वक्त ट्वीट करना क्यों भूल जाते हैं जब भारतीय जनता पार्टी का नेता जाकर के सीधे सीधे मुसलमानों को मिटा देने की बात करता है। पंद्रह मिनट छोड़ दीजिए, दस मिनट छोड़ दीजिए, पाँच मिनट में मुसलमानों को साफ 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 कर देने वाली बात करता है, तब ये लोग कहाँ होते हैं? Waris Pathan साहब ने सीधे सीधे जो सवालात खड़े किए हैं वो बताते हैं कि क्यों ये सवाल ज़रूरी है अगर आपके लिए Mufti Salman Azhari का वो बयान ज़रूरी था। सवाल तो ये उठता है कि आखिरकार क्या वजह है कि Mufti Salman Azhari साहब पर ही कार्रवाई होती है लेकिन और अन्य नेताओं पर कार्रवाई नहीं होती है। जब इस तरह की कार्रवाई होती है तब लोगों का न्याय व्यवस्था से यकीन टूट जाता है। अगर Mufti Salman Azhari के बयान पर गिरफ्तारी होनी चाहिए, अगर उनके इस बयान पर पासा एक्ट इंपोज किया जाना चाहिए, तो फिर टी राजा सिंह पर कार्रवाई क्यों नहीं होती है? फिर कार्रवाई यति नरसिंहानंद पे क्यों नहीं होती है? फिर कार्रवाई सिटिंग एमएलए जो है मीरा रोड की उन पे क्यों नहीं होती है? कार्रवाई उन तमाम नेताओं पर क्यों नहीं होती है जो मुसलमानों के खिलाफ सुबह से लेकर शाम तक भड़कीले भाषण देते हैं? ये वही हिंदुस्तान है जिस हिंदुस्तान में पिछले एक साल में मुसलमानों के खिलाफ छह सौ अड़सठ से ज्यादा आपत्तिजनक बातें की गई, जो भड़कीले भाषण हुए। और आपको बता दें कि जब फलस्तीन और इसराइल के बीच में मामलात बढ़े, उस मामले के बाद हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा नफरतें पड़ोसी गई और सबसे ज्यादा हेट स्पीच मुसलमानों के खिलाफ दिए गए, लेकिन उन लोगों पे कार्रवाई नहीं हुई। छह सौ से ज्यादा केसेस थे, मुझे छह लोग का नाम गिनवा दीजिए जिनके ऊपर कोई केस हुआ हो और उनकी गिरफ्तारी हो गई हो। ऐसा जब नहीं होता है तब लोगों का न्याय व्यवस्था से भरोसा टूटता है। आप तमाम लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मैं फिर से कह दूं कि AIMIM पार्टी वो वाहिद पार्टी है जिसने जिसने Mufti Salman Azhari साहब के मुद्दे पर यकीनन बात की है, वरना तमाम वे लोग जो मुसलमानों के वोट की बात करती है, मुसलमानों के हित की बात चुनावी भाषणों में करती है, जब मुसलमानों को उनकी ज़रूरत पड़ती है तो ये लोग चुप्पी साध लेते हैं और इनके ज़बान के अंदर, इनके मुंह के अंदर दही जम जाता है।